नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मैं हूं आपके साथ नीतीश सिंह। Bihar विधान परिषद की खाली हुई सात सीटों पर होने वाले चुनाव को लेकर इस वक्त बड़ी खबर है। बता दें आपको, कल ही जदयू ने अपने कोटे से प्रत्याशी के नाम का ऐलान किया था। आफाक अहमद खां और रविंद्र सिंह जो समर्पित कार्यकर्ता हैं, उन्हें Bihar विधान परिषद भेजने का फैसला जदयू ने लिया था। तो आज अभी अभी भाजपा ने अपने कोटे से दो प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया, जिसमें हरीश सहनी और अनिल शर्मा का नाम सामने आ रहा है। हरीश सहनी जो अति पिछड़ा समाज से आते हैं, निषाद समाज से हैं, तो वहीं अनिल शर्मा जो स्वर्ण समाज से आते हैं, यानी कि भाजपा अपने जाति के आधार पर भी तमाम चीज़ों को देखते परखते अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिए हैं और हरीश सहनी और अनिल शर्मा को Bihar विधान परिषद भेजने का फैसला किया गया है। आपको बता दें, संख्या बल के आधार पर Bihar विधान परिषद की इन सीटों पर चुनाव होता है और भाजपा कोटे में दो तो जदयू के कोटे में दो है। हालांकि संख्या के आधार पर देखा जाए तो जदयू कोटे में एक प्रत्याशी भेजे जा सकते थे, लेकिन बाद में जदयू ने अपने तमाम सहयोगियों से बात करी और बात करने के बाद बीजेपी के प्रत्याशी के साथ जो है भेजने का फैसला किया, यानी कि बराबरी के साथ दो सीटें जदयू के खाते में है तो दो सीटें बीजेपी के खाते में है और बीजेपी के तरफ से अभी अभी हरी सहनी और अनिल शर्मा को Bihar विधान परिषद भेजने का फैसला ले लिया गया है। आपको बता दें, जदयू ने आफाक अहमद खां और रविंद्र सिंह को भेजा है, तो वहीं राजद के तरफ से जो प्रत्याशी भेजे गए हैं उनमें मुन्नी देवी है, कारी सोहेब है जो युवा राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, साथ ही अशोक कुमार पांडे हैं जिन्होंने नामांकन भी कर लिया है। पिछले दिनों ही लालू प्रसाद यादव के साथ Bihar विधानसभा पहुंचकर उन्होंने Bihar विधान परिषद की खाली हुई सीटों पर नामांकन कर दिया। तो आज जो खबर आ रही है उसके मुताबिक जदयू कोटे से आफाक अहमद खां और रविंद्र सिंह आज नामांकन करने वाले हैं और आज ही भाजपा ने अपने कोटे से अपने प्रत्याशी के नाम का ऐलान कर दिया है। तो बता रहे हैं आपको पूरी खबर, हरीश सहनी और अनिल शर्मा भाजपा कोटे से Bihar विधान परिषद जाएंगे। आपको बता दें, अनिल शर्मा दरभंगा सीट से चुनाव भी लड़े हैं और भाजपा से लंबा जुड़ाव रहा है। वहीं हरी निषाद की बात कर ले तो निषाद समाज से आते हैं और लगातार भाजपा के लिए समर्पित कार्यकर्ताओं के साथ काम करते नजर आते हैं। तो बता दें आपको, पहले Bihar एनडीए गठबंधन में मुकेश सहनी गठबंधन का हिस्सा थे, Bihar सरकार के पूर्व मंत्री, वीआईपी के सुप्रीमो, लेकिन जिस तरीके से उन्हें एनडीए से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया तो अब उनके जगह सहनी समाज से हरि सहनी को टिकट दिया गया है। यानी कि सबों को साथ लेने की जो बात भाजपा करती रही है, कुछ ऐसा ही नज़ारा जो है एक बार फिर देखने को मिला है। और भाजपा ने Bihar विधान परिषद की खाली हुई सीटों पर हरि सहनी को भेजा है। हम आपको लगातार खबरों से अपडेट कराते हैं। आप ताज़ा तरीन खबरों के लिए बने रहे Live Bihar के साथ। यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। वीडियो Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।